कि एक तरफ कांग्रेस पार्टी कभी ये कहती है कि भगवान श्री राम का कोई ऐतिहासिक सबूत नहीं है और दूसरी ओर अब राहुल गांधी को भगवान श्री राम से कंपेयर किया जा रहा है।
मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम से कंपेयर करना ये तो किसी तरह से भी मैं समझता हूँ उचित नहीं है। ये कांग्रेसियों को अति उत्साहित नहीं होना चाहिए कि वो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम से राहुल गांधी की तुलना करने लगे।
राम के लिए सबूत मांगने वाले लोग अब राम का सहारा लेने लग गए।
सलमान खुर्शीद के ये अल्फाज के ये राहुल गांधी से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की तुलना करें, भाई अभी इतने इतने उत्साह में मत आइए। सलमान खुर्शीद हों या उसमें और अन्य नेता हों तो वो निकल गए हैं इस चीज़ के लिए, चाटुकारिता के लिए।
अय्यर साहब के इस बयान से आप कितने सहमत हैं कि आरएसएस जो है नफरत और दंगा फैलाती है?
आरएसएस न दंगा फैलाती है और ना ही नफरत फैलाती है। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने अपने संगठनों के ऊपर काबिज हैं, वो इस तरह का भ्रम पैदा कर रहे हैं, ख़ासतौर से माइनॉरिटीज़ के अंदर, मुसलमानों के अंदर, कि आरएसएस तुम्हारी दुश्मन है। ख़ासतौर से मुसलमानों से कहना चाहता हूँ, आप उनके करीब जाइए और जिस तरह से आपके संगठनों के ऊपर भाई भतीजावाद हुआ है, भाई भतीजे उसके ऊपर काबिज हो गए हैं, आरएसएस के अंदर ये नहीं हुआ है। उन्होंने अपने समाज के लिए, देश के लिए अच्छे कार्य किए हैं। मैं उन्हें किसी तरह से भी ये नहीं मान सकता हूँ कि वो नफ़रत का काम करते हैं या किसी को नुकसान पहुँचाने का काम करते हैं।
नमस्कार, मैं हूं काजल सिंह और आप देख रहे हैं khabar india. राहुल गांधी की टी शर्ट को लेकर काफ़ी दिलचस्प माहौल है और दूसरी ओर एक तरफ कांग्रेस पार्टी कभी भगवान राम के होने का सबूत मांगती है तो दूसरी ओर अब राहुल गांधी को भगवान श्री राम से कंपेयर किया जा रहा है। इसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ समूम काशमी जी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका khabar india पे। कैसे देखते हैं कि एक तरफ कांग्रेस पार्टी कभी ये कहती है कि भगवान श्री राम का कोई ऐतिहासिक सबूत नहीं है और दूसरी ओर अब राहुल गांधी को भगवान श्री राम से कंपेयर किया जा रहा है?
देखिए, पहली मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम से कंपेयर करना ये तो किसी तरह से भी मैं समझता हूँ उचित नहीं है। ये कांग्रेसियों को अति उत्साहित नहीं होना चाहिए कि वो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम से राहुल गांधी की तुलना करने लगे। अब रह गई बात ये कि मैं ये देख रहा था कि बहुत अरसे से 2010 में जब हमारा आंदोलन शुरू हुआ, अन्ना मूवमेंट जब शुरू हुआ, मैं उसके क्योंकि फाउंडरों में से रहा हूँ, तो उस वक्त कांग्रेस इतने करप्शन में मुब्तला हो गई थी कि लोग अल्टरनेट के तौर से ढूंढने लगे थे और अल्टरनेट जो है वो देश के अंदर कोई नहीं था। उस वक्त तो श्री नरेंद्र modi जी आए और उन्होंने अल्टरनेट वो बने और कांग्रेस का जवाब उन्होंने दिया। और कांग्रेस इतनी अहंकारी हो गई थी उस ज़माने के अंदर कि अगर आप बात करते थे उनसे करप्शन के ख़िलाफ़ बात करने की, तो वो वो करप्शन को उल्टा सपोर्ट करते थे। यानी कॉमनवेल्थ घोटाले से लेकर के और जितना भी टू जी का और फोर जी का जितने भी घोटाले हुए हैं उसमें सब में कांग्रेस शामिल थी। यही राहुल गांधी जी, यानी इन्होंने एक मौके के ऊपर काम तो ठीक किया था, मगर उसे जिस अंदाज से इन्होंने उसे आर्डिनेंस को फाड़ा था वो प्रधानमंत्री का अपमान था। हालांकि उस आर्डिनेंस के ख़त्म होने से कई लोग यानी लालू यादव को जेल जाना पड़ा, कई लोगों को अपनी सदस्यता समाप्त हुई, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। मगर अरसे तक यानी मैं समझता हूं कि आठ साल का अरसा हो गया है कि अभी तक कांग्रेस जो है वो अपोजिशन के लायक भी नहीं थी। अब अगर राहुल गांधी निकले हैं और वो थोड़ी मेहनत कर रहे हैं तो कांग्रेसियों को अति उत्साह नहीं दिखाना चाहिए, बल्कि उन्हें ये सोचना चाहिए कि ये देश की जनता ने अगर उन्हें अलग किया है तो उन्हें अभी इतना, इतने उसमें नहीं आना चाहिए कि वो पुरुषोत्तम मर्यादा श्री राम से राहुल गांधी की तुलना करने लगे, ये अनुचित है।
लेकिन देखिए, सलमान खुर्शीद एक बार अपनी किताब में ये लिखते हैं कि हिंदुओं की तुलना बोको हराम I S I S से कर देते हैं। दूसरी ओर अब वो कह रहे हैं कि भगवान श्री राम जो है राहुल गांधी बन सकते हैं या फिर राहुल गांधी में भगवान श्री राम दिखते हैं, और दूसरी ओर ये कि अब हम अयोध्या में या फिर यूपी में खड़ाऊ लेकर पहुंच रहे हैं।
नहीं देखिए, पहली बात तो मैं कहूँगा कि ये जो, जो उनके साथ में, मैंने उस ज़माने के अंदर भी उस वक्त के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी से एक बात कही थी कि मनमोहन सिंह जी आप कुछ ऐसे वकील ज़रूर हायर कर लें जो आपको सही सलाह दें। ये जो वकीलों का ग्रुप था उस ज़माने में, तो सलमान खुर्शीद भी उनमें से एक हैं कि ये लोग इस तरह से उन लोगों को जाकर के गुमराह करते थे कि सही बात नहीं बताते थे। आज फिर ये लोग अपनी फॉर्म में आ गए हैं जब इन्हें लगा कि क्योंकि ये तो पुरस, ये तो पुरस्कृत लोगों में से हैं, ये तो पुरस्कार पाने के लिए निकल गए हैं कि अपनी तो कोई ज़मीन है नहीं इनकी, और जब अपनी कोई ज़मीन नहीं है, सलमान खुर्शीद हों या उसमें और अन्य नेता हों, तो वो निकल गए हैं इस चीज़ के लिए, चाटुकारिता के लिए। तो उन्हें ये सोचना चाहिए कि मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जिन खड़ाऊ की बात आती है कि भरत ने, यानी उनके जो छोटे अनुज थे, उन्होंने जब कहा कि भैया ये मैं इस, इस ये राजकाट नहीं चला सकता हूँ, ये तो आपका ही अधिकार है, तो जब मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अपने वचन को के अपने अपने फादर के यानी पिताजी के राजा दशरथ के वचन के निर्वहन के लिए गए हैं, तो उस वक्त भारत, भरत ने ये काम किया कि अपने आसन के ऊपर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के खड़ाव को रखा और पूरी सरकार चलाई। तो इसलिए कहाँ उनसे ये तुलना कर रहे हैं। मैं समझता हूँ मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हमारे, हमारे कण कण में हैं और, और भारतीय, भारतीय संस्कृति जो है, ये नहीं, मैं समझता हूँ कि मेरा मज़हब अलग हो सकता है, तो पूजा पद्धति अलग हो सकती है, मगर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हमारे लिए लायक एहतराम नहीं, बल्कि हमारे लिए जो है वो हमारे आइडियल हैं और हमारे पूर्वज हैं, हमारे पूर्वज हैं, तो हमें उनके ऊपर हमें गर्व करना चाहिए। और सलमान खुर्शीद के ये अल्फाज के ये राहुल गांधी से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की तुलना करें और अयोध्या जा कर के कहें कि अब हम उधर जा रहे हैं, भाई अभी इतने इतने उत्साह में मत आइए, बल्कि अपने आप को मेहनत करिए। और एक ये तो राजनीति है, ये लोकतंत्र है, और लोकतंत्र में जो, जो लोगों के मनों में पहुंच जाएगा वो सरकार चलाएगा, वो राजा बनेगा।
और हमारे तो राज, यहाँ तो राज, राजपाट का तो बिल्कुल तरीका ही अलग है। हमारा तरीका ये शहंशाह वाला नहीं है, बादशाह वाला नहीं है, यहाँ राजा महाराजाओं वाला नहीं है, नवाबों वाला नहीं है। ये तो लोकतांत्रिक व्यवस्था है जो लोकतंत्र के अंदर लोकतांत्रिक मर्यादाओं को पूरी करेगा, लोग उन्हें आगे बढ़ाएंगे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि सलमान खुर्शीद का ये, का ये, का ये वक्तव्य ये अच्छा नहीं है, उन्हें इससे फौरी तौर से रुजू करना चाहिए।
हाँ, लेकिन देखिए, राम के लिए सबूत मांगने वाले लोग अब राम का सहारा लेने लग गए हैं। क्या लगता है कि राजनीति अब राम के बगैर नहीं चलने वाली है क्या?
हम तो पिछले तीस सालों से हमने यही बात कही थी। बहुत सारे ऐसे विद्वान थे जो अन्य धर्मों में भी थे, मुसलमानों में भी थे। जब हमने अध्ययन किया कि हमने वेद को पढ़ा तो हमने कहा उस वक्त कि भाई इस संसार का पहला ग्रंथ वेद है और अंतिम ज्ञान कुरान है और हमारे दूधों खून के रिश्ते हैं और सारा संसार एक ही नरो नारी से बना है। तो उस वक्त लोग आलोचना किया करते थे। आज जब हम ये बात कह रहे हैं कि भारतीय संस्कृति जो है वो अपने अंदर बहुत ही ताकतवर है, बहुत ऐसी, ऐसी ताकतवर है कि अगर हम, हम जाग जाएं तो हम बड़े से बड़ी ताकत को ख़त्म कर सकते हैं। हमने अंग्रेज़ों को यहाँ से निकाला, मगर दुर्भाग्य है कि हम अपने छोटे छोटे मसाइल में ना पड़ें, बल्कि छोटे छोटे जो हमारे अपने जो हमारे इख्तलाफ हैं, मतभेद हैं, उन्हें दूर करें और अपने आप को एक मजबूत भारत बनाएं, एक मजबूत कौम बनाएं। मजबूत कौम से नहीं, भारतीय कौम का मतलब यह था हम भारतीय, हमारी जो कौम है वो भारतीय है। हमें अपने आप की भारतीयता को हमें मजबूत करना चाहिए और उसे आगे बढ़ाना चाहिए। और अपने नौजवानों को, जैसे आजकल कुछ फिल्में भी ऐसी आ रही हैं, उन्हें, उन्हें भी ये चाहिए उन एक्टर्स को कि वो अच्छा संदेश दें। संदेश देने के लिए तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसलिए भारतीय संस्कृति को के का हमें पोषक होना चाहिए, उसे आगे बढ़ाना चाहिए, ना कि हम राहुल गांधी जैसे हम नेताओं को हम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम से अपने आप को उन्हें हम उनकी तुलना करने लगे, ये अनुचित है।
लेकिन अय्यर साहब के इस बयान से आप कितने सहमत हैं कि आरएसएस जो है नफरत और दंगा फैलाती है?
नहीं, देखिए, पहली बात तो मैं बिल्कुल इस बात को मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि आरएसएस न दंगा फैलाती है और ना ही नफरत फैलाती है। दरअसल जो कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने अपने संगठनों के ऊपर काबिज हैं, वो इस तरह का भ्रम पैदा कर रहे हैं, ख़ास तौर से माइनॉरिटीज़ के अंदर, मुसलमानों के अंदर, कि आरएसएस तुम्हारी दुश्मन है। भाई, मेरा एक सवाल है कि जो लोग इन्वायरमेंट के लिए बात करते हों, पशु पक्षियों के लिए बात करते हों, उनके हितों की बात करते हों, वो इंसानों को नुकसान कैसे पहुंचाएंगे? और आज तक का इतिहास ये है कि उन्होंने कोई भी ऐसा काम नहीं किया है कि जो विघटनकारी कार्य हों, बल्कि उनके जो रचनात्मक कार्य हैं वो आपको हर जगह देखे जा सकते हैं। मैंने तो ये देखा है कि आप, मैं, मैं उन्हें करीब से मैंने देखा है, मैं करीब से मिला हूँ और जाने के बाद मैंने ये देखा है कि उनमें कहीं भी कोई ऊंच नीच का भाव भी नहीं मिलता, बल्कि उन्होंने अपने समाज के अंदर जो रचनात्मक कार्य किए उसमें बड़ा काम ये है कि उन्होंने अपनी छुआछूत तक को भी कम किया है, अपने डिफरेंसेस को ख़त्म किया है। तो इसलिए अगर माइनॉरिटीज़ के अंदर कुछ लोग ऐसा भ्रम पैदा करना चाहते हैं, मैं माइनॉरिटी के लोगों से, ख़ासतौर से मुसलमानों से कहना चाहता हूँ कि आप उन्हें इन नेताओं से मत समझिए, आप उनके करीब जाइए और जिस तरह से आपके संगठनों के ऊपर भाई भतीजावाद हुआ है, भाई भतीजे उसके ऊपर काबिज हो गए हैं, आरएसएस के अंदर ये नहीं हुआ है। उन्होंने अपने समाज के लिए, देश के लिए अच्छे कार्य किए हैं। मैं उन्हें किसी तरह से भी ये नहीं मान सकता हूँ कि वो नफरत का काम करते हैं या किसी को नुकसान पहुँचाने का काम करते
दूसरी बात ये कि भारत जोड़ो यात्रा को आप क्या समझते हैं?
हैं। देखिए, भारत जोड़ो, भारत तो जुड़ा हुआ है। बात दरअसल ये है कि आज राहुल गांधी जब भारत जोड़ने के नाम से निकले हैं तो इसमें कोई शक नहीं है कि राहुल गांधी एक, एक राजघराने के अंदर पैदा हुए हैं। उन्हें आज मालूम हुआ है कि कैसे कैसे लोग इसमें रह रहे हैं। पहली बार एक कांग्रेस का एक युवा नेता, जिसे युवा तो खैर क्या, एक राजकुमार वो घूम रहा है सड़कों के ऊपर, तो इसे मैं समझता हूँ कि ये कोई बुरा नहीं है, उन्हें ये यात्रा करनी चाहिए। उन्हें मालूम होगा देश कहाँ कहाँ बसता है और किन किन सभ्यताओं, कौन कौन सी सभ्यताएं हमारे यहाँ जीवित हैं और क्या क्या हमारे हमारे हमारा तहजीब और हमारी तमद्दुन है, उसे हमें तारीख़, उन्हें देश की तारीख़ की भी मालूमात होगी और मैं समझता हूँ कि संदेश भी अच्छा जाएगा। और अभी जैसे अपोजिशन की ज़रूरत है देश के अंदर, अभी तो कांग्रेस अपोजिशन के लायक भी नहीं है, इसलिए कि नरेंद्र मोदी जी ने आकर के एक काम किया है कि उन्होंने जो एक नारा दिया है वो बहुत अच्छा नारा है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। मैं समझता हूँ कि एक अच्छी सरकारों का यही काम होता है कि वो अपने गरीबों के लिए काम करें, अपनी अपनी अपने नागरिकों के लिए भलाई का काम करें। उसके लिए नरेंद्र मोदी जी ने बगैर भेदभाव के काम किया है। तो इसीलिए मैं समझता हूँ कि मुसलमानों को भी उतना ही फ़ायदा हो रहा है जितना हिंदू भाइयों को हो रहा है, जितना सिख और ईसाइयों को हो रहा है। तो मैं कहीं भी ये नहीं महसूस करता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी का अभी मुकाबला देश में कोई कर सकता है। अभी राहुल गांधी को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
राहुल गांधी से रिलेटेड एक लास्ट सवाल कि राहुल गांधी के टी शर्ट को लेकर भी काफ़ी चर्चा हो रही है कि ऐसा क्या खाते हैं कि इतनी ठंड में भी जो है टी शर्ट पहन के सिर्फ घूम रहे हैं। लेकिन सवाल ये भी उठता है कि क्या एक टी शर्ट पहन के घूमने वाले व्यक्ति को राम का स्वरूप बता दिया जाएगा या तपस्वी बताया जा सकता है क्या?
नहीं, ये नहीं, मेरे एक दोस्त हैं डॉक्टर डॉक्टर प्रकाश, बीना प्रकाश हॉस्पिटल चलाते हैं और अभी मेरी वाइफ का ऑपरेशन हुआ है, तो मैं आपको बता दूं कि वो हाफ हाफ शर्ट पहनते हैं और बिल्कुल ऐसे ही घूमते हैं। और वो तो ऐसा नहीं कि राहुल गांधी टी शर्ट पहन के उन्हीं के अंदर will power है कि साहब उन्हें सर्दी नहीं लगती है। आप भी ऐसा कर सकती हैं, ऐसा नहीं है कोई, ये तो एक, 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 एक जहन होता है कि मुझे एक दिमाग में ये बात होती है, मैं, मैं एक कुर्ता और बहुत कम कपड़े पहनता हूँ, ऊपर शेरवानी पहनता हूँ, कोई किसी तरह की ठंड और गर्मी नहीं लगती। हम तो गर्मी में भी शेरवानी पहनते हैं क्योंकि ये हमारी भारतीय संस्कृति है। तो ऐसा नहीं है तो कि वो राहुल गांधी ही टी शर्ट पहन के पहन करके घूम रहे हैं और उन्हें श्री राम से उन्हें ये तुलना की जा सकती है। नहीं, बिल्कुल नहीं। मैंने बताया आपसे कि डॉक्टर प्रकाश हमारे दोस्त हैं, मित्र हैं हमारे, और वो बड़ा, बड़े बहुत समाज सेवी भी हैं, वो टी शर्ट पहन करके घूम रहे हैं। और इस सर्दी के अंदर जो जनवरी, जनवरी और दिसंबर की इस कड़ाके की ठंड के अंदर, तो ऐसा नहीं है कि राहुल गांधी जैसे और लोग भी हैं कि जो टी शर्ट पहन करके घूमते हैं, तो उन्हें आपको सबको, सबको आप श्री राम से और श्री कृष्ण से आप उनकी तुलना करेंगे, ये गलत बात है। ऐसा नहीं है। हमारे तो साधु संतों की संस्कृति है। स्वामी रामदेव जी तो एक, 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 एक कपड़ा ऊपर लपेटते हैं बस, वो तो कुछ पहनते ही नहीं है और बिल्कुल पूरी सर्दी में ऐसे ही रहते हैं, आप जाके चेक कर लीजिए। तो ऐसा कि अगर वो टी शर्ट पहन के निकल गए तो उन्हें श्री राम से और उनके will power की तारीफ़ करना, ये बिल्कुल मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है।